नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य Vikas Malhotra Lal Kitab Astro Centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहूँगा, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट ही है जिससे हमारे सब्सक्राइबर्स रोज़ बढ़ रहे हैं। आप इसी तरह से अगर हमें प्रोत्साहित करते रहेंगे तो हम और वीडियोस भी इन्हीं अलग-अलग टॉपिक्स पर आपके लिए लाते रहेंगे। आज के इस वीडियो में सावन के महीने में आप क्या ऐसी रेमेडीज़ कर सकते हैं जिससे आप भगवान शिव को प्रसन्न कर सकें, मैं वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सावन भगवान शिव का अति प्रिय महीना है। इस बार सावन 17 जुलाई से प्रारंभ होगा और 15 अगस्त तक चलेगा। ये महीना एक ऐसा मौका है जहां पर आप भगवान शिव को प्रसन्न करके मनचाहा आशीर्वाद पा सकते हैं। तो क्या ऐसी रेमेडीज़ आप कर सकते हैं इस महीने में जिससे भगवान शिव की कृपा आपके ऊपर आए, मैं वो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। सावन का महीना एक ऐसा महीना है जिसमें आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि आप भगवान शिव की कृपा प्राप्त कर सकें। मैं कुछ और वीडियोस भी अगर मेरे को समय मिला तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं एक या दो वीडियोस और भी शेयर करूंगा सावन में क्या आप ऐसी रेमेडीज़ कर सकते हैं कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स के लिए। तो आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। सबसे पहले तो सावन के महीने में जो सबसे इफ़ेक्टिव रेमेडी रहेगी आपके लिए वो ये कि सावन के महीने में रोज़, खासकर सोमवार के दिन, 5 बिल्व पत्र चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर किसी भी शिवलिंग पर चढ़ाएं। अगर आपने अपने घर के अंदर नर्मदेश्वर शिवलिंग रखा हुआ है तो बहुत ही अच्छा है, आप वहां चढ़ा सकते हैं, नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जाकर ये 5 बिल्वपत्र ओम नमः शिवाय लिखकर ज़रूर चढ़ाएं। इस उपाय से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। दूसरा उपाय, अगर आपके घर में निरंतर कोई ना कोई परेशानी बनी रहती है तो सावन में रोज सुबह घर में गौमूत्र का छिड़काव करिए और साथ ही गूगल की धूप जलाएं। इससे ये परेशानियां धीरे-धीरे कम होनी शुरू हो जाएंगी। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके विवाह में अड़चने आ रही हैं, तो सावन में रोज शिवलिंग पर केसर मिलाकर दूध चढ़ाएं, इससे विवाह के योग जल्दी बनने लगेंगे।
चौथा उपाय, सावन में जब भी आपको समय मिले, जब भी आपके पास अपॉर्चुनिटी आए, आप किसी भी बैल को हरा चारा ज़रूर खिलाएं। इससे जीवन में सुख समृद्धि आएगी और आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। इसी तरह से अगर आपको कभी गरीब व्यक्ति को भोजन कराने का मौका मिलता है सावन के महीने में, तो ये ज़रूर करें। इससे आपके घर में कभी भी अन्न की कमी नहीं होगी और सबसे बड़ी बात, आपके पितरों को भी शांति मिलेगी। पांचवा उपाय, सावन में रोज सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निपटकर मंदिर में जाएं और भगवान शिव का जल से अभिषेक करने के साथ-साथ काले तिल अर्पण करें। आप चाहें तो जैसा मैंने पहले भी आपको ऊपर बताया कि आप बिल्व पत्र भी उनको चढ़ा सकते हैं। पांच बिल्व पत्र ज़रूर चढ़ाएं, उस पर ओम नमः शिवाय लिखकर। साथ ही अगर आपके पास पॉसिबिलिटी है तो आप उनको काले तिल अर्पण करें। कुछ समय मंदिर में बैठकर ही ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। सावन के महीने में किसी भी नदी या तालाब में जाकर आटे की गोलियां मछलियों को खिलाएं और साथ ही साथ मन में भगवान शिव का ध्यान करते रहें। ये धन प्राप्ति के साधन आपके लिए खोल देगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो संतान प्राप्ति के लिए परेशान हैं या या वो स्त्रियां जो संतान एक्सपेक्ट कर रही हैं, उनके लिए भी एक रेमेडी शेयर कर रहा हूँ। सावन के महीने में किसी भी दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के पश्चात भगवान शिव का पूजन करें। इसके बाद गेहूं के आटे से ग्यारह शिवलिंग बनाएं और प्रत्येक शिवलिंग का शिव महिमा स्तोत्र सुनते हुए या बोलते हुए ग्यारह बार जलाभिषेक करें। कुछ जल आपके पास आ जाएगा जो आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ये प्रयोग आपको लगातार इक्कीस दिन तक करना है। बहुत सारे ऐसे मित्र भी हैं जिनको कोई ना कोई स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत रहती है, तो उनके लिए भी एक स्पेसिफिक उपाय शेयर कर रहा हूँ। सावन के किसी भी सोमवार को पानी में दूध व काले तिल डालकर शिवलिंग पे अभिषेक करें। शिवलिंग का जब आप अभिषेक करेंगे, जो जल जलहरी से निकल रहा है आप उसको अपने सिर पर डालेंगे। इससे आपके रोग निवारण के लिए में बहुत सारी मदद मिलेगी।
मन ही मन ये ज़रूर प्रार्थना करें कि भगवान शिव को कि आपको आपको इस रोग से मुक्ति मिले। आप अगर श्रद्धा और विश्वास से ये उपाय करेंगे तो इसका बेनिफिट आपको ज़रूर होगा। ये ध्यान रखिएगा कि ये महीना आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है जहां भगवान शिव की कृपा आप प्राप्त कर सकते हैं। कहा जाता है कि सावन के महीने में जो आप भगवान शिव को की प्रार्थना करते हैं, पूजा करते हैं, उसका कई गुना फल मिलता है। तो आप ये ज़रूर करें और कुछ रेमेडीज़ मैं आने वाले वीडियोस में और शेयर करूंगा, आप उनको भी ज़रूर देखें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आप सभी लोगों को सावन के महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ओम नमः शिवाय। धन्यवाद दोस्तों।